नमस्कार, मैं KAILASH SHARMA एक बार फिर उपस्थित हूं आपके सामने संस्कृत का एक महत्वपूर्ण विषय अनुवाद लेकर। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमें जानना है कि अनुवाद में होता क्या है। अनुवाद में हिंदी या अंग्रेजी में दिए गए वाक्य का संस्कृत में अनुवाद करना होता है। जैसे अध्यापक कक्षा में पाठ पढ़ा रहा है, इसका हमें संस्कृत में अनुवाद करना है तो हम लिखेंगे अध्यापकः कक्षायां पाठं पाठयति। अब हम ये अनुवाद करें कैसे? अनुवाद के लिए हमें चार बातों का विशेष ध्यान रखना है। सबसे पहला है कर्ता व क्रिया, दूसरा है कारक व विभक्ति, तीसरा है विशेषण व विशेष्य और चौथा है लकार या काल आदि का। कर्ता व क्रिया के लिए क्या ध्यान रखें? तो ध्यान दें, कर्ता जिस पुरुष व वचन का होता है, क्रिया भी उसी पुरुष व वचन की होनी चाहिए। इसी तरह से कारक व विभक्ति, कारक के अनुसार उचित विभक्ति का प्रयोग करना। तीसरा है विशेषण व विशेष्य। विशेष्य जिस लिंग, विभक्ति, वचन का होता है, विशेषण भी उसी लिंग, विभक्ति व वचन का होना चाहिए। चौथा है लकार या काल। क्रिया के अनुसार उचित लकार के धातु रूपों का प्रयोग करना। तो ये चार वो बातें हैं जिनका हमें विशेष ध्यान रखना है। आइए एक एक को हम विस्तार से समझते हैं। सबसे पहले कर्ता व क्रिया। कर्ता के लिए हमें जानना है पुरुष के बारे में। पुरुष जिसे हम इंग्लिश में पर्सन कहते हैं, first person, second person, third person. इसी तरह से संस्कृत में प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष होते हैं। हिंदी या अंग्रेजी में दो ही वचन होते हैं, एक वचन या बहुवचन, लेकिन संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन व बहुवचन। तो इस तरह से संस्कृत में तीन पुरुष होते हैं और तीन ही वचन होते हैं। प्रथम पुरुष में कौन सा कर्ता होता है? तो देखिए, सह, तौ, ते, वह, वे दो, वे सब, ये पुल्लिंग के रूप हैं। स्त्रीलिंग में बनेगा सा, ते, ताहा और नपुंसकलिंग में बनेगा तत्, ते, तानी। हम उदाहरण के लिए यहाँ पुल्लिंग का ही रखते हैं। आगे बढ़ते हैं मध्यम पुरुष की ओर। मध्यम पुरुष के कर्ता हैं त्वम, युवाम, यूयम। त्वम यानी तुम, युवाम तुम दो, यूयम तुम सब। इसी तरह से उत्तम पुरुष। उत्तम पुरुष में है अहम, आवाम, वयम। अहम यानी मैं, आवाम हम दो और वयम हम सब। इस तरह से हमारे पास कुल नौ कर्ता हैं। आइए इन सभी को अलग अलग नाम देते हैं। सबसे पहले प्रथम पुरुष एक वचन, तो प्रथम पुरुष से पी और एक वचन से एक। तो हमने पहले इस कर्ता को सह या कोई नाम यहां हो उसे हमने नाम दे दिया पी वन यानी प्रथम पुरुष एक वचन। इसी तरह से प्रथम पुरुष द्विवचन पी टू, और प्रथम पुरुष बहुवचन पी थ्री। पी यानी प्रथम पुरुष और वन टू थ्री ये एक वचन, द्विवचन, बहुवचन है। इसी तरह से मध्यम पुरुष के कर्ता को क्या नाम दें? M, M one, M two और एम थ्री। इसी तरह से उत्तम पुरुष के जो कर्ता हैं उसे हम यू से लिखते हैं, U one, U two, U three. आइए अब क्रिया के बारे में समझते हैं। क्रिया के लिए भी वो तीन पुरुष हैं, प्रथम, मध्यम और उत्तम। ये तीन वचन भी हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। तो सबसे पहले हम प्रथम पुरुष की क्रिया देखते हैं। पठति, पठतः, पठंती। मध्यम पुरुष में है पठसि, पठथः, पठथ और उत्तम पुरुष में है पठामि, पठावः, पठामः। कर्ता की तरह से इन क्रियाओं को भी हम इनका एक नाम देते हैं। प्रथम पुरुष की क्रिया एक वचन में P1, ये P2 और P3। मध्यम पुरुष में M1, M2 और M3। इसी तरह से उत्तम पुरुष में U1, U2, U3। अब ध्यान देने की बात यह है कि यदि कर्ता P1 है तो क्रिया भी P1 होगी, तो सह पठति। यदि कर्ता U1 है यानी अहम, मैं, मैं पढ़ता हूं, तो बनेगा अहम पठामि। यदि कर्ता M3 है तो क्रिया भी M3 होगी, यूयम पठथ। विद्यार्थी ध्यान दें, अहम, आवाम, वयम, त्वम, युवाम, यूयम, इन सब को छोड़ करके सभी कर्ता प्रथम पुरुष के होते हैं, चाहे वह पुल्लिंग हो, स्त्रीलिंग हो, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, किसी भी तरह का कोई नाम हो, व्यक्ति हो, वस्तु हो, प्राणी हो, स्थान हो, उन सभी को हम प्रथम पुरुष में यहाँ लेंगे। तो ये अगर हमने समझ लिया तो कर्ता को पहचानना हमारे लिए बहुत आसान रहेगा। आइए अब हम कुछ वाक्य बनाकर देखते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ टेबल लिख दी है और अब हम पुरुष व वचन के अनुसार कर्ता व क्रिया का सही प्रयोग सीखेंगे। सबसे पहले प्रथम पुरुष, बालकः पठति। दो हैं, बालकौ पठतः, अनेक हों तो बालकाः पठन्ति। अगर हम पुल्लिंग की जगह स्त्रीलिंग लिखें, जैसे बालिका पठति, बालिके पठतः, बालिकाः पठन्ति, तो क्रिया पर इसका कोई प्रभाव नहीं होगा। अब हम मध्यम पुरुष के कर्ता व क्रिया देखते हैं। त्वम पठसि, युवाम पठथः, यूयम पठथ। इसी तरह से उत्तम पुरुष में अहम पठामि, आवाम पठावः, वयम पठामः। तो इस तरह से हमें कर्ता और क्रिया का प्रयोग करना है। आइए कुछ वाक्य बनाकर देखते हैं। पहला है वह पढ़ रहा है, वह यानी P1, तो सह पठति। इसी तरह से मैं खेल रहा हूं यानी U1 का कर्ता है तो क्रिया भी वही होगी, अहम खेलामि। अगला है तुम सब लिख रहे हो, तुम सब यानी M3 का कर्ता तो क्रिया भी M3 की होगी, यूयम लिखथ।
इसी प्रकार बालक आ रहा है तो बालकः आगच्छति। अगला वाक्य है बंदर कूद रहे हैं, लिखेंगे वानराः कूर्दन्ति। इसी प्रकार फूल खिल रहे हैं तो पुष्पाणि विकसन्ति। इसी तरह से सूर्य उदय हो रहा है, सूर्यः उदेति। तुम बोल रहे हो, त्वम वदसि। और इसी प्रकार हम सब नाच रहे हैं, वयम नृत्यामः। तो इस प्रकार हम कर्ता और क्रिया का सही प्रयोग करें। दूसरा हमारा जो मुख्य बिंदु है वो है कारक एवं विभक्ति। ये विभक्ति क्या होता है? तो देखें, विभक्ति सात प्रकार की होती है। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। इसी तरह से कारक भी सात होते हैं। पहला है कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण। इसी तरह से इन सभी कारकों के अपने अपने चिन्ह हैं। तो कर्ता कौन है? किसी कार्य को करने वाला। कार्य को जो कोई भी कर रहा है वह कर्ता है। हिंदी में कई बार कर्ता के साथ ने लगता है, कई बार नहीं लगता। जैसे राम ने खाना खाया तो यहाँ ने है, लेकिन राम जयपुर जाता है, यहाँ ने नहीं है। अतः कर्ता के साथ ने हो सकता है और नहीं भी हो सकता, लेकिन संस्कृत में इनके साथ विभक्ति जरूर मिलेगी। जैसे बालकः, ये प्रथमा विभक्ति है और इससे हम पहचान सकते हैं कि ये कर्ता है। दूसरा है कर्म। कर्ता जो कार्य कर रहा है, जिस काम को कर रहा है, वह है कर्म, और उसके साथ चिन्ह होता है को। को कई बार रहता है, कई बार नहीं रहता, लेकिन संस्कृत में इसमें द्वितीय विभक्ति होती है। जैसे बालक पत्र लिख रहा है तो क्या लिख रहा है? पत्र, तो उसमें हम द्वितीय विभक्ति करेंगे पत्रम। इसी तरह से करण यानी से या द्वारा। कर्ता जिस चीज की सहायता से कोई काम कर रहा है वह वस्तु है करण। जैसे कलमेन यानी पेन से पत्र लिख रहा है तो पेन क्या हो गया? करण। इसी तरह से संप्रदान चिन्ह है के लिए। कर्ता जिसके लिए काम कर रहा है वो है संप्रदान, उसमें चतुर्थी विभक्ति होती है। जैसे पठनाय, पढ़ने के लिए, बालक पढ़ने के लिए विद्यालय जा रहा है तो किसके लिए जा रहा है? पठनाय, पढ़ने के लिए, तो ये है संप्रदान कारक। इसी तरह से अपादान से यानी अलग होने के अर्थ में, जैसे कोई जयपुर से दिल्ली जा रहा है तो वह जयपुर से अलग हो रहा है तो जयपुर हो गया अपादान कारक। इसी तरह से मान लो कोई घर से विद्यालय जा रहा है तो हम लिखेंगे गृहात, घर से अलग होने के अर्थ में। इसी तरह से संबंध, का, के, की। जैसे कोई संस्कृत की पुस्तक पढ़ रहा है तो हम लिखेंगे संस्कृतस्य पुस्तकम। और अधिकरण चिन्ह है में या पर। कर्ता जहां पर रहकर, खड़ा होकर, बैठकर, रहकर कोई कार्य कर रहा है, वो जगह, वो स्थान है अधिकरण, यानी कर्ता का आधार ही अधिकरण कहलाता है। जैसे विद्यालय, विद्यालय में छात्र पढ़ रहे हैं, तो छात्र कहां पर पढ़ रहे हैं? विद्यालय में, तो विद्यालय कर्ता का अधिकरण है। एक है संबोधन। संबोधन को कुछ लोग कारक नहीं मानते, लेकिन शब्द रूपों में हम इसे पढ़ते आते हैं तो इसकी चर्चा करना जरूरी है। संबोधन का चिन्ह होता है हे, अरे, भो, यानी जब भी किसी को पुकारा जाता है तो उसका संबोधन करते हैं। यदि कोई मोहन को पुकार रहा है तो बोलेगा हे मोहन, राम को पुकार रहा है हे राम, इस तरह से। अब कारक और विभक्ति के अनुसार हम कुछ वाक्य बनाकर देखते हैं। जैसे बच्चे पढ़ रहे हैं, कौन पढ़ रहे हैं? बच्चे, तो हम लिखेंगे बालकाः पठन्ति। इसी प्रकार बच्चे पत्र लिख रहे हैं, तो बच्चे है कर्ता, और ये क्या काम कर रहे हैं? पत्र लिख रहे हैं, तो पत्र है कर्म, इसमें द्वितीय विभक्ति होगी और वाक्य बनेगा बालकाः पत्रम लिखन्ति। इसी तरह से बच्चे कलम से लिख रहे हैं, पेन से लिख रहे हैं, तो ये कलम है करण कारक, इसमें होगी तृतीया विभक्ति और वाक्य बनेगा बालकाः कलमेन लिखन्ति। इसी प्रकार बच्चे पढ़ने के लिए स्कूल जा रहे हैं, तो बनेगा बालकाः पठनाय विद्यालयम गच्छन्ति, तो पठनाय ये है संप्रदान कारक। इसी प्रकार बच्चे घर से स्कूल जा रहे हैं, घर से अलग हो रहे हैं, तो यह है अपादान कारक। वाक्य बनेगा बालकाः गृहात् विद्यालयम गच्छन्ति, बालक घर से विद्यालय जा रहे हैं। अगला है बच्चे संस्कृत की पुस्तक पढ़ रहे हैं, तो संस्कृत की यह संबंध कारक, वाक्य बनेगा बालकाः संस्कृतस्य पुस्तकम पठन्ति। इसी प्रकार बच्चे कक्षा में पढ़ रहे हैं, तो वाक्य बनेगा बालकाः कक्षायाम पठन्ति। कक्षा क्या है? कर्ता का अधिकरण यानी आधार। हे मोहन यहां आओ, मोहन को पुकारा जा रहा है, तो इसमें होगा संबोधन कारक, वाक्य बनेगा हे मोहन अत्र आगच्छ। तो इस प्रकार हमें विभक्तियों का ध्यान रख करके ही वाक्य बनाने हैं। कुछ विशेष उदाहरण देखते हैं, जैसे रेखा मोहन के साथ जा रही है। अब मोहन के, इसे देखकर लगता है षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होगा, लेकिन इसे संस्कृत में लिखेंगे रेखा मोहनेन सह गच्छति। ऐसा क्यों हुआ, आगे हम जानेंगे। एक वाक्य और देखते हैं, विद्यालय के चारों ओर घर हैं, तो विद्यालय के यहां लगता है संबंध कारक का के की चिन्ह है, तो विद्यालय में षष्ठी विभक्ति होगी, लेकिन नहीं, यहां वाक्य बनेगा विद्यालयम परितः गृहाणि सन्ति, विद्यालय के चारों ओर घर हैं।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कुछ शब्दों और धातुओं के साथ कुछ विशेष विभक्तियों का प्रयोग होता है। अब वो कौन से शब्द हैं, कौन सी धातु हैं, आइए एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले है गति अर्थ वाली धातुओं के योग में द्वितीया विभक्ति होती है। गति जैसे जाना, गच्छति, तो इसको आसान शब्दों में समझें। यदि कोई व्यक्ति जा रहा है, जहां पर वह जा रहा है उस शब्द में द्वितीया विभक्ति करनी है। जैसे मोहनः जयपुरम गच्छति, मोहन जयपुर जाता है। इसी प्रकार छात्राः विद्यालयम गच्छन्ति, छात्र विद्यालय जा रहे हैं। इसी प्रकार अभितः दोनों ओर, एक शब्द है परितः जिसका अर्थ है चारों ओर, एक है प्रति यानी ओर की ओर। ये तीनों शब्द ऐसे हैं जिनके साथ द्वितीया विभक्ति का प्रयोग होता है। जैसे एक उदाहरण लिखता हूं, गृहम अभितः गृहाणि सन्ति, घर के दोनों ओर घर हैं, तो घर के दोनों ओर, तो गृहम में द्वितीया विभक्ति। इसी प्रकार परितः के योग में विद्यालयम परितः वृक्षाः सन्ति, विद्यालय के चारों ओर पेड़ हैं। और इसी प्रकार प्रति राकेशः ग्रामम प्रति गच्छति, राकेश गांव की ओर जा रहा है। अगला जो नियम है वो है सह यानी साथ। साथ के लिए संस्कृत में कई शब्द हैं, लेकिन हमें एक शब्द याद रखना है, सह। तो जिसके साथ जाना हो उस शब्द में तृतीया विभक्ति करनी है। जैसे बालकः मित्रेण सह विद्यालयम गच्छति, बालक मित्र के साथ विद्यालय जा रहा है। तो जिसके साथ जा रहा है यानी मित्र के साथ, तो मित्र में तृतीया विभक्ति। एक और उदाहरण देखते हैं, पिता पुत्रेण सह खेलति, पिता पुत्र के साथ खेल रहा है। तो किसके साथ? पुत्र के साथ, तो पुत्र में तृतीया विभक्ति करनी है। अगला नियम है नमः शब्द के साथ चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होगा, यानी जिसको नमन किया जाए उसमें चतुर्थी विभक्ति होती है। जैसे गणेशाय नमः, श्री गणेश को नमन, शिवाय नमः, गुरवे नमः आदि। अगला नियम है जिसे कोई वस्तु दी जाती है, यानी जिस व्यक्ति को कोई चीज दे रहे हैं उस व्यक्ति में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होगा। जैसे सह निर्धनाय धनम ददाति, वह निर्धन को धन देता है। जो चीज दी जा रही है उसमें द्वितीया और जिसको दी जा रही है उसमें चतुर्थी। जैसे सह मोहनाय पुस्तकम यच्छति, वह मोहन को पुस्तक दे रहा है, तो पुस्तक दे रहा है, पुस्तक में द्वितीया, और जिसे पुस्तक दी जा रही है उसमें चतुर्थी विभक्ति। अगला नियम है भय और रक्षा, इन दोनों अर्थ वाली धातुओं के योग में पंचमी विभक्ति होती है, यानी जिससे भय हो उसमें पंचमी, जिससे रक्षा की जा रही है उसमें भी पंचमी। उदाहरण देखते हैं, बालकः सिंहात बिभेति, बालक शेर से डर रहा है। तो किससे डर रहा है? शेर से। तो इसमें पंचमी विभक्ति हो गई। इसी प्रकार सैनिकाः शत्रुभ्यः देशम रक्षन्ति, सैनिक शत्रुओं से देश की रक्षा कर रहे हैं। जिसकी रक्षा कर रहे हैं उसमें द्वितीया और जिससे रक्षा कर रहे हैं उसमें पंचमी। तो ये थे कुछ विशेष उदाहरण जिनका हमें अनुवाद में विशेष ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं विशेषण और विशेष्य की ओर। अब ये विशेषण है क्या? तो समझें, वे शब्द जो संज्ञा सर्वनाम आदि की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। अगला है विशेष्य। विशेष्य किसे कहते हैं? विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है उसे विशेष्य कहते हैं। जैसे भारतीय पुरुषः, भारतीय पुरुष, तो इसमें भारतीय ये विशेषण है और पुरुषः ये विशेष्य है। इसी प्रकार एका बालिका, तो एका शब्द विशेषण है और बालिका विशेष्य है। याद रहे, विशेष्य जिस लिंग, विभक्ति व वचन का होता है, विशेषण भी उसी लिंग, विभक्ति और वचन का होगा। जैसे पुरुषः ये एक वचन पुल्लिंग है तो भारतीय यह भी एक वचन पुल्लिंग में ही लिखा जाएगा। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। जैसे हमें लिखना हो योग्य बालक, तो लिखेंगे योग्य बालकः। योग्य बालिका तो लिखेंगे योग्या बालिका, और नपुंसकलिंग में लिखें तो योग्यम मित्रम। द्विवचन में देखें योग्यौ बालकौ, योग्ये बालिके, योग्ये मित्रे। बहुवचन में लिखेंगे योग्याः बालकाः, योग्याः बालिकाः, योग्यानि मित्राणि। इसी तरह से संख्यावाचक शब्द पुल्लिंग में एकः सिंहः, एक शेर, स्त्रीलिंग में एका चटका, एक चिड़िया, और नपुंसकलिंग में एकम फलम। इसी प्रकार द्वौ सिंहौ, द्वे चटके, द्वे फले। तीन के लिए त्रयः सिंहाः, तिस्रः चटकाः, त्रीणि फलानि। चार के लिए चत्वारः सिंहाः, चतस्रः चटकाः, चत्वारि फलानि। पांच के लिए चार से आगे जो भी संख्या है वो तीनों लिंगों में एक समान रहेगी। जैसे पंच सिंहाः, पंच चटकाः, पंच फलानि। तो एक से चार तक की संख्याओं का विशेष ध्यान रखना है। आइए कुछ वाक्यों के द्वारा विशेषण और विशेष्य को समझते हैं। जैसे वाराणसी देश की प्राचीन नगरी है, तो संस्कृत में लिखेंगे वाराणसी देशस्य प्राचीना नगरी अस्ति। इसी प्रकार मोहन शुद्ध जल पीता है, तो वाक्य बनेगा मोहनः शुद्धम जलम पिबति। इसी प्रकार उसने तीक्ष्ण बाण से प्रहार किया तो वाक्य बनेगा सह तीक्ष्णेन बाणेन प्रहारम अकरोत्। कक्षा में बीस छात्र हैं तो कक्षायाम विंशतिः छात्राः सन्ति। अगला है उस पेड़ पर पक्षी चहक रहे हैं। उस पेड़ पर तो वाक्य है तस्मिन वृक्षे खगाः कूजन्ति। और यदि स्त्रीलिंग में लिखें उस गुफा में एक शेर है तो वाक्य बनेगा तस्याम गुहायाम एकः सिंहः अस्ति। अगला वाक्य है यहाँ विदेशी पर्यटक आते हैं तो संस्कृत में लिखेंगे अत्र वैदेशिकाः पर्यटकाः आगच्छन्ति। अगला वाक्य है दुष्ट शिकारी हिरण को मारता है। संस्कृत में लिखेंगे दुष्टः व्याधः हरिणम हन्ति। अगला है सुंदर बालिका मधुर गीत गाती है तो संस्कृत में लिखेंगे सुंदरी बालिका मधुरम गीतम गायति। तो इस प्रकार हम विशेषण और विशेष्य का ध्यान रखते हुए आसानी से वाक्य बना सकते हैं। अनुवाद के अंतर्गत अंतिम बिंदु है लकार। संस्कृत में दस लकार होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से पांच लकारों में ही अनुवाद पूछे जाते हैं। वो पांच लकार हैं लट लकार, लंग लकार, लृट लकार, विधिलिंग लकार, लोट लकार। अब ये कौन से लकार का प्रयोग किस अर्थ में होता है, आइए देखते हैं। सबसे पहले लट लकार यानी वर्तमान काल, दूसरा है लंग लकार भूतकाल, लृट लकार भविष्य काल, विधिलिंग चाहिए अर्थ में, जैसे हम कहें तुम्हें पढ़ना चाहिए, सत्य बोलना चाहिए, तो चाहिए अर्थ में विधिलिंग लकार का प्रयोग होता है। अंतिम है लोट लकार, आज्ञा अर्थ में, हम कहें कि तुम पढ़ो या आप पढ़िए, तो इस अर्थ में हम लोट लकार का प्रयोग करेंगे। अब इन लकारों में धातु रूप कैसे चलते हैं, आइए एक एक उदाहरण देखते हैं। जैसे लट लकार वर्तमान काल में पठति पढ़ता है, भूतकाल में अपठत यानी पढ़ा, पठिष्यति पढ़ेगा, विधिलिंग में पठेत पढ़ना चाहिए और लोट लकार में पठतु यानी पढ़िए या पढ़ो। अब एक एक वाक्य बनाते हैं। जैसे बालकः गच्छति, बालक जाता है, ये वर्तमान काल लट लकार है। इसी प्रकार सीता अवदत, सीता बोली, ये भूतकाल है, लंग लकार है। इसी प्रकार सह अर्चिष्यति, वह पूजा करेगा, भविष्यकाल लृट लकार। इसी प्रकार सह पाठम पठेत, उसे पाठ पढ़ना चाहिए, ये विधिलिंग लकार है। और इसी प्रकार अंतिम है त्वम जलम पिब, तुम पानी पियो, ये लोट लकार है। तो इन सभी लकारों और धातु रूपों का ध्यान रखते हुए हमें वाक्य बनाने हैं। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। जैसे वह कल आएगा। आएगा यानी आने वाला कल है और वाक्य बनेगा सह श्वः आगमिष्यति। इसी प्रकार उन दोनों ने लेख लिखा तो वाक्य बनेगा तौ लेखम अलिखताम। इसी प्रकार दो अध्यापक पढ़ा रहे हैं तो वाक्य बनेगा द्वौ अध्यापकौ पाठयतः। मजदूर कार्य करेंगे तो संस्कृत में लिखेंगे श्रमिकाः कार्यम करिष्यन्ति। तुम आज्ञा का पालन करो, त्वम आज्ञाम पालय। हमें नित्य व्यायाम करना चाहिए, ये विधिलिंग लकार है, संस्कृत में लिखेंगे वयम नित्यम व्यायामम कुर्याम। रसोइये ने खाना पकाया, संस्कृत में लिखेंगे पाचकः भोजनम अपचत। इसी प्रकार किसान खेत जोतता है तो संस्कृत में बनेगा कृषकः क्षेत्रम कर्षति। अंतिम वाक्य है तुम सब पढ़ो, तो तुम सबको कहते हैं यूयम, और वाक्य बनेगा यूयम पठत, तुम सब पढ़ो। इस प्रकार हमें कर्ता क्रिया, विशेषण विशेष्य, कारक विभक्ति और लकार आदि का सही सही प्रयोग करके वाक्य बनाने हैं। आइए अभ्यास के लिए कुछ और वाक्य देखते हैं। जैसे तुम विद्यालय जाओ, संस्कृत में लिखेंगे त्वम विद्यालयम गच्छ। इसी प्रकार तुम गृह कार्य कब करोगे, त्वम गृह कार्यम कदा करिष्यसि। चंचल बंदर पके हुए फल खाता है, तो वाक्य बनेगा चपलः वानरः पक्वानि फलानि खादति। विद्या के बिना जीवन व्यर्थ है, विद्यया विना जीवनम व्यर्थम। हे छात्रों सदा सत्य बोलो, संस्कृत में लिखेंगे भो छात्राः सदा सत्यम वदत। अगला वाक्य है हमें वृद्ध जनों का सम्मान करना चाहिए, वयम वृद्ध जनानाम सम्मानम कुर्याम। वह मधुर कंठ से गाती है, सा मधुरेण कंठेन गायति। गांव के चारों ओर पेड़ हैं, ग्रामम परितः वृक्षाः सन्ति। पेड़ों पर पक्षी चहक रहे हैं, तो संस्कृत में लिखेंगे वृक्षेषु खगाः कूजन्ति। तो ये था हमारा आज का विषय अनुवाद। अनुवाद से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो कृपया कमेंट्स में लिखकर अवश्य पूछें। धन्यवाद।